प्राशी कुंडली फल एवं भविश्य फल दो हजार पंद्रा परमपिता परमात्मा ने 84 लाख योनियों में से ये जो मानव योनी हमें दी है ये है सर्वोत्तम योनी है क्योंकि जो जो भोग जैसे अन, धन, बल, वैभग, कीर्टी, प्रजा, शान्ती, सुख, आराम, मनोरंजन, शिक्षा, आदी आदी जितने भी हमें भोग प्राप्त हैं उतने किसी और योनी में नहीं है पर मात्मा ने मानव योनी में हमें जो बुद्धी दी है अर्थात ज्यान दिया है वहें भी किसी और योनी में नहीं है हम अपनी सदैव शारिरिक, मानसिक और आत्मिक उन्नती की कामना करते हैं और अपने जीवन में सुख ही सुख, आनन्ध ही आनन्ध और उन्नती ही उन्नती चाहते हैं कारण वश कभी दुख, अशान्ती या कस्ठ हो रहा हो तो भी हम इश्वर से सुख, शान्ती और स्वस्थ की कामना करते हुए प्रार्थना करते हैं सुख दुख, स्वस्थ अस्वस्थ, शान्ती अशान्ती, जै पराजय, जन मरण, राग द्वेश, मितरता वे मनुष्यता, गरीबी अमीरी जो कुछ भी घटित होता है, वह किसी न किसी प्रभाव के कारण ही होता है उधारन के तौर पर, जैसे अगर आपको नजला या जुखाम होता है, तो इसका मतलब है या तो आपने जादा ठंडा पेपरदार्थ पी लिया है, या आपने खाने में असावधानी बढ़ती है या अप ऐसे व्यक्ति के पास थे, जिसे जुखाम था, या ये मौसम में परिवर्तन के कारण भी हो सकता है इस सवस्था में अब आप क्या करेंगे, चिकित्सक के पास जाकर दवाई लेंगे, और अब स्वास्थे हो जाएंगे ये जो कस्ट है, और कस्ट हो रहे हैं, यह आपके ग्रह देवों के अनुसार भी हो सकते हैं और आपकी राशी में क्या क्या घटित होना है, उसके अनुसार भी हो सकते हैं आपकी जन्म तिथी के अनुसार यह जानना जरूरी हो जाता है कि आपके जन्म के दिन समय में तिथी, तिथी देवों, नक्षत्र, नक्षत्र देवों, राशी, राशी स्वामियों, योग आधि कौन कौन से थे उसी के अनुसार इश्वर ये प्राथना के लिए पूजा पद्धिति की जाती है और इश्वर से हम सुख लाव की प्राथना करते हैं यह निश्चित है कि आपके विश्वास और श्रधानुसार आपको फल लाव हो जाया करता है और हम इश्वर को धन्यवाद देते हैं आस गनेशा के सभी ग्रहकों को हमारा सहर्दे धन्यवाद है और हम आपके उज्वल एवं सुख में भविशे की कामना करते हैं हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविशे में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाय प्रदान करते रहेंगे